अवेद खनन की विरुद कल उपजिले अधिकारी कार्याले का होगा घेराव विकास खंड विक्रम जोत के काशीपुर में बालू खनन हेतु उतारे गए मशीन का स्थानी किसानों द्वारा आज लगातार पांच वेदिंग भी जारी रहा विरुद चंद्रमनी पांडे के नितरतव में कल हुगा तीन सूत्रिये मांगो को लेकर घेराव आज ग्रामिनो संग पूरे छेत्र का स्थलिये निरिक्षन करते हुए समाच सेवी चंद्रमनी पांडे सुदामा जी ने कहा कि जब खनन ही तू टेंडर बरदिया लोहार में है तो किसानों की समस्या के समाधा नहें तू यदि अधिकारी यहां तक नहीं आएं ऐसे में हम किसानों संग खुद उपजिलर अधिकारी कार्याले का घेराव कर किसानों की सहमती बिना किसी प्रकार का खननकारी रोपने की मांग करेंगे यदि मांगे नहीं सुनी गई तो हम बे धर्मेंद्र पांडे, उतकर्ष पांडे, अंकुर पांडे, रिशब पांडे सहीत सैक्लो ग्रामीन मौजूद रहे। ध्यास है गुम्राह करने का तरीका है ठेकेदारों बड़ा, यही आप ग्रामीनों की माने तो ना तो कोई खनन से संबंदित, ठेकेदारों के पास टेंडर है, न कोई आदेश है, अगर है भी तो इनको दिखाया नहीं गया है, और अगर इनके छेतर में खनन, पहली चीज, इ यहाँ वह सामती पत्र है, जिसके आदार पे कासी पूर छेतर में ख़दाई होनी चेहें, ऐसी स्थिति में कहीं न कहीं, या तो SDM महोदे को, अस्थानिय प्रसासन को, इन खनन माफियों द्वारा गुम्राह किया जा रहा है, आथवा वो ग्रामीनों की बाट ढंक से सुनन में रहे हैं, आप एच्छा करता हूं कि आज सामतक अधिकारी मामले कित्ताह तक जाएंगे, ग्रामीनों को न्याय दिलाएंगे, अन्य था कि दसा में, कल हम ग्रामीनों के साथ उपजिल अधिकारी महोदे के पास घराओ के लिए आ रहे हैं, मैं चन्वड पंडे 307 विधन में इतनी बालू निकल जाएगी कि खनन माफ्याओं का वारा न्यारा हो जाएगा और किसान वेचारा वेचारी का वेचारा रह जाएगा, मैं चन्वड पंडे 307 विधन सभाड़ी में